सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं prime tv. तो चलिए अब आपको रूबरू कराते हैं पचहत्तर जिलों की पचहत्तर बड़ी खबरों से। यूपी निकाय चुनाव के लिए बीजेपी का बड़ा दाव, मंत्री नरेंद्र कश्यप ने एक खेला है बड़ा दाव। अखिलेश के शूद्र वाले बयान पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का पलटवार, बोले लगातार चुनाव हारने से स्वास्थ्य खराब हो गया है। कानपुर के भाजपा नेता गुरविंदर छाबड़ा उर्फ विक्की और उनकी पत्नी ने खाया जहर, दोनों का रिजेंसी हॉस्पिटल में इलाज जारी। कानपुर में मंत्री नंदी ने पकड़ी दवाओं की धांधली, हैलट अस्पताल में दवाओं का रिकॉर्ड मिला गायब, तीमारदारों से बाहर से महंगाई मंगाई जा रही दवाएं। दिल्ली में एक दूसरे के हुए स्वरा और फहद खान, शादी में पहुंचे राहुल गांधी और सीएम केजरीवाल, उन्नीस मार्च को बरेली में दावत वलीमा। सहारनपुर में पूर्व एम एल सी महमूद अली की न्यायिक रिमांड मंजूर, दिल्ली की युवती ने पूर्व एम एल सी पर दर्ज करवाया था गैंग रेप का केस। मेरठ में पत्नी और बेटी के हत्यारे पिता का कबूलनामा आया सामने, बारह साल छोटी टीचर से शादी करना चाहता था हत्यारा पिता, दो और बेटियों के मर्डर की रची थी साजिश। मेरठ में ढाई करोड़ के प्रॉपर्टी विवाद में पार्टनर ने प्रॉपर्टी डीलर को मारी गोली, प्रॉपर्टी डीलर को गंभीर हालत में हायर सेंटर किया गया रेफर। मऊ में तीन शातिर अपराधियों को किया गया जिला बदर, अपराधियों के मोहल्लों में जाकर पुलिस ने बजाया मुनादी और डुगडुगी। उन्नाव में आकाशीय बिजली गिरने से युवक की हुई मौत, तेज हवाओं के साथ हुई हल्की बूंदाबांदी। यूपी में बारिश के साथ ओले गिरने का अलर्ट, गरज चमक के साथ बरसेंगे बादल, किसानों को सिंचाई नहीं करने की एडवाइजरी जारी। यूपी की जेलों में काबिल बनेंगे कैदी, कोई कैदी ले रहा कंप्यूटर ट्रेनिंग तो कोई बन रहा इलेक्ट्रीशियन, महिलाएं सीख रही ज्वेलरी मेकिंग।
मेरठ में चौबीस वर्षीय युवक निकला कोरोना पॉजिटिव, चौदह फरवरी के बाद लगातार तीसरे व्यक्ति में हुई संक्रमण की पुष्टि। मेरठ में पुलिस से हुई मुठभेड़ में पच्चीस हजार का इनामी बदमाश हुआ गिरफ्तार, पैर में गोली लगने पर अस्पताल में भर्ती कराया गया बदमाश। पुलिस दो हज़ार बीस से कर रही थी बदमाश की तलाश। हरदोई में पुलिस की वर्दी में आए लुटेरे आंगनबाड़ी कायत्रियों के गले से चेन छीनकर हुए फरार, पुलिस लुटेरों को तलाशने में जुटी। लखनऊ में बिजली कर्मियों की तीन दिवसीय हड़ताल पर सरकार सख्त, कहा काम नहीं किया तो जाएगी नौकरी। लखनऊ में टीचर की डांट के बाद छात्रा ने लगाई फांसी, सी सी टी वी में छात्रा को डांटती दिखी टीचर, पिता बोले बेटी प्रताड़ना से मानसिक परेशान हो गई थी। गाजियाबाद के नशा मुक्ति केंद्र में मरीज की पीट पीट कर हुई हत्या, कत्ल करके लाश को केंद्र में बंद करके भागे केंद्र संचालक और उसके साथी। देवरिया के स्कूल में छेड़खानी का आरोप, प्रिंसिपल हुआ निलंबित, प्रिंसिपल ने पांचवी के स्टूडेंट से की थी अश्लील हरकत। गौतम बुद्ध में गौतम बुद्ध नगर में सुपरवाइजर ने जहर खाकर दी जान, सात महीने से सुपरवाइजर को नहीं मिली थी सैलरी। अतीक मुख्तार जैसे माफिया के लिए ऐशगाह बनी यूपी की jail, two G three G jammer पर भारी पड़ रहे अपराधियों के फाइव जी नेटवर्क, छत्तीस सौ सी सी टी वी को चकमा दे रहे माफिया। बहराइच में एस पी प्रशांत वर्मा ने रिजर्व पुलिस लाइन स्थित परेड ग्राउंड का किया निरीक्षण, अनुशासन बनाए रखने के लिए कराया टोलीवार ड्रिल। बिजनौर के वन रेंज में मिला वयस्क नर हाथी का शव, वन विभाग की टीम जांच पड़ताल में जुटी, मौत का कारण जानने को पी एम को भेजा गया शव। लखनऊ में पुलिसकर्मियों के साथ मॉल में घूमता मिला कैदी, लखनऊ जेल से बलरामपुर अस्पताल मेडिकल कराने गया था कैदी, मामले में चार पुलिसकर्मी हुए निलंबित। फतेहपुर में किशोरी से रेप का आरोपी हुआ गिरफ्तार, दो साल पहले पड़ोसी युवक ने घर में घुसकर की थी शर्मनाक घटना। अलीगढ़ में शुरू हुआ फ्री वाईफाई, स्मार्ट सिटी के तहत दो हॉस्पिटल और बस स्टैंड को किया गया स्मार्ट।
भदोही में दो बाइकों में हुई जोरदार टक्कर, हादसे में एक युवक की मौत, एक की हालत गंभीर, पुलिस के कब्जे में दोनों बाइक सवार। ललितपुर में ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से एक किसान की मौत, हादसे में छह घायल, दो की हालत गंभीर, अनाज बेचकर जा रहे थे किसान। बिजनौर के उच्च प्राथमिक विद्यालय में बच्चे कर रहे मजदूरी, ईंट उठाकर ले जाते दिखे बच्चे, बी एस ए बोले जांच के बाद जल्द होगी कार्रवाई। मिर्जापुर में नवरात्रि मेला की तैयारियों में जुटा प्रशासनिक अमला, डी एम और एस पी ने मेला क्षेत्र का निरीक्षण किया, वहीं सुरक्षा व्यवस्था पर भी हुई चर्चा। लखनऊ में उमेश पाल हत्याकांड में एस टी एफ का बड़ा एक्शन, एस टी एफ ने कयूम अंसारी को हिरासत में लिया। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव कोलकाता पहुंचे, अखिलेश यादव के साथ शिवपाल यादव भी आए नजर। अलीगढ़ में ट्रैक्टर से गिरकर महिला मजदूर की हुई मौत, घटना के बाद ट्रैक्टर का ड्राइवर मौके से फरार। बुलंदशहर में पुलिस की मौजूदगी में युवक की पिटाई का वीडियो वायरल, चोरी के शक में युवक की पिटाई करते नजर आए लोग। बुलंदशहर में एक मकान में लगी भीषण आग, लोगों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर पाया काबू। लखनऊ में बिजली कर्मियों की हड़ताल जारी, हड़ताल को देखते हुए पी ए सी तैनात। लखनऊ में चयनित होम्योपैथिक फार्मासिस्ट का प्रदर्शन, नियुक्ति की मांग को लेकर अड़े फार्मासिस्ट। मेरठ में ढाई करोड़ के लेन देन में युवक को गोली मारी गई है, वहीं गोली लगने से युवक गंभीर रूप से घायल हुआ, आरोपी हुए फरार। संभल में कोल्ड स्टोरेज की बिल्डिंग गिरने का मामला, घटनास्थल पर पहुंची यूपी सरकार के मंत्री गुलाबो देवी। श्रावस्ती में बदला मौसम का मिजाज, सुबह से ही छाए थे घने काले बादल, मौसम बदलने से कई स्थानों पर बूंदाबांदी।
कानपुर में इरफान सोलंकी की कोर्ट में हुई पेशी, साइलेंट पार्टनर की प्रॉपर्टी में होगी जब्तीकरण की कार्रवाई। लखनऊ की जेल में बंद अतीक अहमद की सुरक्षा का मामला, सुप्रीम कोर्ट में अतीक अहमद की याचिका पर हुई सुनवाई। लखनऊ में बिजली कर्मचारियों की हड़ताल पर सरकार सख्त, रासुका के तहत कार्रवाई करने की तैयारी। लखनऊ में मेट्रो स्टेशन पर मिलेगी सिटी बसों की जानकारी, यात्रियों की सुविधा के लिए जानकारी दी जाएगी। लखनऊ में प्रदेश के हर प्राइमरी स्कूल में होगी बिजली की सुविधा, स्कूल महानिदेशक विजय किरण आनंद ने बी एस ए को दिए निर्देश। लखनऊ जंक्शन पर बच्चों के लिए बनेगा थिएटर, थिएटर में की जाएगी पचास सीटों की व्यवस्था। लखनऊ में स्वास्थ्य विभाग के रडार पर तीन अस्पताल, गोमती नगर स्थित तीन हॉस्पिटल के खिलाफ सी एम ओ ऑफिस को मिली थी शिकायत। लखनऊ में आई ए एस अरविंद कुमार मुख्यमंत्री के बनेंगे नए सलाहकार, उन्नीस सौ अठासी बैच के ए सी एस रैंक के अफसर फरवरी में हुए हैं रिटायर। लखनऊ में एक लाख बिजली कर्मचारी हड़ताल पर, बीस हिरासत में। ऊर्जा मंत्री बोले, बिजली सप्लाई में बाधा डालने वाले कर्मचारियों को पाताल से ढूंढ कर लाएंगे। सुल्तानपुर में गरजा बुलडोजर, तालाब पर अतिक्रमण कर बने दो मकान हुए धाराशाही, हाईकोर्ट के निर्देश पर हुई कार्रवाई। आगरा के कृष्णा कॉलोनी में सिलेंडर फटा, धमाके से मकान की छत उड़ी, मोहल्ले में मची अफरा तफरी। बस्ती में हड़ताल से बढ़ा बिजली का संकट, बत्तीस विद्युत उपकेंद्र ब्लैकआउट, प्रशासन की आपूर्ति सुनिश्चित करने की तैयारी फेल। मिर्जापुर में बिजली कर्मी हड़ताल पर पावर हाउसों पर प्रशासन का कब्जा, डी एम ने पुलिस और संविदा कर्मियों को सौंपे बिजली आपूर्ति की जिम्मेदारी। जालौन में चोरों ने होमगार्ड के घर को बनाया निशाना, लाखों के जेवरात और नकदी पार, ड्यूटी से लौटने पर हुई घटना की जानकारी।
गाजियाबाद के H R I T group में जॉब फेयर, पांच सौ स्टूडेंट ने दिए इंटरव्यू, चयनित अभ्यर्थियों के नाम कल घोषित होंगे। हाथरस हाथरस में गर्म पानी से भरी बाल्टी गिरने से झुलसी भाभी और नंद, घर में काम करते समय हुआ हादसा, वही गंभीर हालत में जिला अस्पताल में किया गया भर्ती। झांसी में बदमाशों ने मैनेजर से छत्तीस हजार रुपए लूटे, रिकवरी करके बाइक से ब्रांच जा रहा था, दो बदमाशों ने चाकू के बल पर दिया वारदात को अंजाम। बिजनौर में नामांकन कराने गए प्रत्याशी का अपहरण, पुलिस ने सकुशल किया बरामद, पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार करते हुए जेल भेजा। बिजनौर में एस पी ने पुलिस लाइन में ली परेड की सलामी, गाड़ियों में हथियार के रखरखाव को चेक किया है, वहीं टोलीवार ड्रिल भी कराई गई। यूपी पुलिस में उनतीस पी पी एस अफसरों के हुए ट्रांसफर, अभयनाथ त्रिपाठी भर्ती बोर्ड तो बंसल लाल ए डी सी पी लखनऊ, योगेश कुमार भेजे गए पी टी एस जालौन। अलीगढ़ में दो अपराधियों पर लगा गैंगस्टर एक्ट, डेलीगेट पुलिस ने चोरी और नकाबजनी करने वालों पर की कार्रवाई, गिरफ्तारी के लिए छापेमारी जारी। फतेहपुर में हड़ताल से गांवों में बिजली सप्लाई बंद, अधिकारी व्यवस्था बनाने में लगे उपकेंद्रों पर पुलिस का पहरा, अठारह घंटे से लाइट नहीं। बुलंदशहर के जिला प्रदर्शनी में युवक की पिटाई, पूरे मामले को मूकदर्शक बनकर देख रहे दो सिपाहियों को एस एस पी ने किया निलंबित। बाराबंकी में बारिश और ओलावृष्टि से किसानों की फसलें हुई चौपट, सबसे ज्यादा आलू किसान परेशान, कोल्ड स्टोर में भी नहीं हो पा रहा भंडारण। ढाई करोड़ के लेन देन में युवक को मारी गोली, गोली लगने से युवक गंभीर रूप से घायल, आरोपी हुआ फरार। बुलंदशहर में उनतालीस करोड़ रुपए से सुधरेगी नहरों की हालत, नहरों से तीन सौ पचास से अधिक गांवों को मिलता है लाभ। बुलंदशहर में रेलवे ट्रैक पर कुर्सी डालकर बैठे युवा कर्मचारियों ने टोका तो चलती ट्रेन पर बरसाए पत्थर, पुलिस ने हिरासत में लिया।
फर्रुखाबाद में एक अप्रैल को होगी सिपाही को आत्महत्या के लिए उकसाने का मामले में सुनवाई, वही आजीवन कारावास की सजा काट रहे पूर्व विधायक, गोली लगने से हुई थी मौत। ललितपुर में ट्रक ने बाइक सवार दंपत्ति को मारी टक्कर, हादसे में महिला की मौत। टीकमगढ़ से तेरहवीं भोज कार्यक्रम से लौट रहे थे। बहन के शव को बाइक से ले गया भाई, अस्पताल स्टाफ ने नहीं दिया शव वाहन। वहीं इंटर में फेल होने के डर से छात्रा ने लगा ली थी फांसी। फतेहपुर में घर में घुसकर युवती से दुष्कर्म, गर्भवती होने पर परिजनों को मिली सूचना, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। ललितपुर में किसान ने फांसी लगाकर किया सुसाइड, परिजन बोले कर्ज लेकर की थी खेती, पैदावार कम होने और एक्सीडेंट होने से तनाव में थे। बहराइच में एक्सपायर्ड फ्रूटी पीने से पांच बच्चों की हालत बिगड़ी, डॉक्टर ने बताया फूड पॉइजनिंग, खाद्य विभाग के अधिकारी बोले जांच कर होगी कार्रवाई। उन्नाव में युवक ने खाया जहरीला पदार्थ, अस्पताल ले जाते समय मौत, पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भेजा शव, जांच में जुटी। मेरठ में फल विक्रेता ने किया सुसाइड, फंदे से लटका मिला शव, परिवार ने जताई हत्या की आशंका, किया जोरदार हंगामा। पचहत्तर जिलों की पचहत्तर बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.